Hello friends, welcome to Knowledge Hub. पुदीने के फायदे। पुदीने का उपयोग विभिन्न रोगों के इलाज में। मुहासे होने पर हरा पुदीना पीसकर इसमें 5 बूंद नींबू का रस मिलाकर मुहासों पर लेप करें। 10 मिनट आंखें बंद रखें। आधे घंटे बाद आंखें बंद करके चेहरा धोएं। कुछ सप्ताह प्रयोग करने से मुहासे मिट जाएंगे। लगाते और धोते समय ध्यान रखें कि पुदीना आंखों में न जाए। दाद होने पर नित्य 2 बार पुदीने की चटनी नींबू के रस में पीसकर दाद पर लगाएं। पुदीने का रस 4 चम्मच, नींबू का रस 2 चम्मच, इस अनुपात में मिलाकर नित्य 2 बार लगाएं। लंबे समय तक 1-2 माह तक लगाने पर लाभ होगा। खुजली में भी लाभ होगा। ज्वर होने पर गर्मी में जुकाम, खांसी व ज्वर होने पर पुदीना चाय की तरह उबालकर स्वाद के अनुसार नमक डालकर पीने से लाभ होता है। पुदीने के पत्ते चाय की तरह उबालकर इसे छानकर 1 कप पानी में स्वाद अनुसार चीनी मिलाकर गर्म गर्म नित्य 3 बार पिएं, ज्वर उतर जाएगा। जुकाम, ज्वर, गैस, भूख आदि में 25 ग्राम पुदीना, 10 ग्राम अदरक, 10 काली मिर्च, 15 पत्ते तुलसी के, इन सबको पीसकर 2 कप पानी में अच्छी तरह उबालें। उबलते हुए पानी आधा रहने पर इसे छानकर हल्का गर्म रहने पर इसे पिएं। इस प्रकार नित्य 3 बार पीने से हर प्रकार का ज्वर, जुकाम और गैस ठीक हो जाते हैं और भूख अच्छी लगती है। जुकाम और न्यूमोनिया होने पर पुदीना 25 ग्राम, अदरक 10 ग्राम, इन्हें 2 कप पानी में मिलाकर काढ़ा बनाकर 2 बार पीने से ज्वर, जुकाम, गैस में लाभ होता है। पेट के रोग। हरा पुदीना पीसकर रस निकाल लें। पुदीने का रस 2 चम्मच, 2 चम्मच शहद, आधा नींबू निचोड़ लें। उसमें 1 कप पानी मिलाकर इसे घोल कर पिएं। इससे गर्मी के मौसम में हुई अपच, अरुचि, कब्ज, गैस, पेट की जलन आदि ठीक हो जाएंगे। Okay friends, thanks for watching this video.